सो हे दोस्तों, welcome back to our channel. So दोस्तों, अगर आपके पास Redmi 9a, Redmi 9i device है और या Poco C3 device है तो आपको बताना चाहूँगा कि Redmi 9a और 9i device के लिए MIUI 12.0.13.0 का Stable Update India में रोल आउट होना शुरू हो गया है और Poco C3 के लिए भी अपडेट रोल आउट होना शुरू हो गया है स्टेबल वर्जन, जिसका कि वर्जन है MIUI 12.0.9.0। अगर आपको अभी तक ये इस अपडेट का नोटिफिकेशन नहीं आया है तो अपने अपने फ़ोन की सेटिंग में अबाउट फ़ोन में जाकर चेक कर सकते हैं। बट अगर आप इसे अभी अपडेट करना चाहते हैं OTA के थ्रू तो आपको क्या करना है, आपको OTA का जो लिंक दिख रहा है हमारे टेलीग्राम चैनल पर अपने डिवाइस के लिए, उस पर क्लिक करना है। तो उसके बाद एक जिप फाइल आपके डिवाइस में डाउनलोड होनी शुरू हो जाएगी। तो वो जिप फाइल डाउनलोड कर लेने के बाद आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद अबाउट फ़ोन में जाना है। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद MIUI version में जाना है और MIUI 12 का जो लोगो है इस पर पाँच से सात बार टैप करते रहना है, जिससे आपके एडिशनल फीचर ऊपर यहाँ थ्री डॉट में कॉर्नर में अनेबल हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको चूज़ अपडेट पैकेज का एक नया ऑप्शन दिखेगा। तो चूज़ अपडेट पैकेज पर जाकर उसके बाद सीधा आपका फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगा। फाइल मैनेजर में ओपन होने के बाद आपको इंटरनल स्टोरेज में आना है और डाउनलोड में आपकी जिप फाइल डाउनलोड हुई होगी, तो आपको सीधा उस जिप फाइल पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। तो उसके बाद आपका फ़ोन न्यू वर्जन में ऑटोमेटिकली अपडेट होना शुरू हो जाएगा एक बार रिबूट होने के बाद। तो आपका फ़ोन नए वर्जन में अपडेट हो जाएगा। तो आप इस मेथड का यूज़ करके अपने फ़ोन को मैन्युअली अभी अपडेट कर सकते हैं लेटेस्ट वर्जन में, क्योंकि हो सकता है जो इसका स्टेबल रोल आउट है वो आपके डिवाइस में कुछ दिनों तक आए, अभी ना आए, हो सकता है एक वीक लग जाए, दो वीक लग जाए। तो आप ऐसे भी इसे मैन्युअली अभी अपडेट कर सकते हैं। ये बिल्कुल स्टेबल रोम का अपडेट है। तो अगर आप भी अपने डिवाइस से रिलेटेड MIUI 12 और 12.5 से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट जानना चाहते हैं और OTA link पाना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दें और TechnoVert Hindi Telegram channel को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में आपको यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। तो मिलते हैं आपसे अगली किसी वीडियो और न्यूज़ के साथ। तो तब तक के लिए thank you very much for watching this video.